नमस्ते जी, आज हम आपके लिए लाए हैं पोहे से कुरकुरी एक रेसिपी। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, इसको खा के पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा। तो मैंने पोहे को पीस लिया है और पहले मैंने आलू मैश करके रखे हुए थे और थोड़े से मैंने इसमें मिर्च धनिया भी डाल दिया है। अब इसके अंदर मैं पिसे हुए पोहे का आटा इसके अंदर डालूँगी और इसको फिर मिला लूँगी। इसमें मैंने कुछ मसाले कम ही डाले हैं क्योंकि जब हम ऊपर से चटनी डालेंगे तो उसके अंदर भी काफ़ी मिर्च होती है, इसलिए इसमें बस इसके जितना ही नमक और थोड़ा सा मसाला डाला है। और इसको मैं अब टिक्की का आकार दे के जो मैंने पोहे का आटा लिया हुआ है उसके अंदर इसको डालेंगे। जैसे कि हम ब्रेड क्रम्ब लगाते हैं वैसे ही हम इस पोहे के आटे को लगाएँगे और इसको हम तलेंगे। मैंने दो तीन तो डाल भी दी हैं पहले ही। देखिए बहुत ही अच्छी बनती हैं ये कुरकुरी पोहे के आटे से टिक्की। तो आप भी बनाना अच्छी लगे तो देखिए ये सारी देखिए कितनी कुरकुरी बनी हुई हैं। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो अच्छी लगती हो और आपको लगता हो कि ये वीडियो आपके फ्रेंड सर्कल को भी अच्छी लगेंगी, उनको भी कुछ प्राप्त हो सकता है। वैसे तो ज़्यादा मैं अच्छी तो नहीं बना पाई हूँ, लेकिन हाँ जितना भी हो सकता है आपको अच्छा ही करके दिखाने की कोशिश करती हूँ। तो आप इनको अपने फ्रेंड सर्कल में अच्छा लगता हो तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ये मेरी कुरकुरी पोहे की टिक्की तैयार हो गई है। अब इनको मैं सर्व करने के लिए रखती हूँ। पहले मैंने टिक्की को इसको तोड़ लिया है, बड़ी ही कुरकुरी कुरकुरी निकली है ये। अब इसके अंदर मैं दही डालूँगी। जैसे मैश करके भी दही को डाल सकते फेंट के, लेकिन मेरे को अच्छी ऐसे ही लगती है चक्केदार, तो मैं वही डालूँगी। अभी मैं इसको थोड़ा सा और तोड़ लेती हूँ, उसके बाद एक टिक्की मैं ऊपर से डाल दूँगी। सबसे बाद में पहले इसको हम ऐसे ही तैयार कर लेते हैं। इसके ऊपर हम सबसे पहले दही डालते हैं और ये दही जो है अगर आपकी इच्छा हो तो आप इसको फेंट सकते हैं। मैंने इसमें दही डाल दी है। इसके ऊपर हम हरी चटनी डालेंगे जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही तैयार की है। अगर आप इसकी रेसिपी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये मैंने मीठी चटनी भी तैयार की है। इसमें मैंने कोई अरारोट वगैरह नहीं डाला है, सिंपल ही इमली को भिगो के बनाई हुई है ये चटनी। ये भी फ्रिज में रख के चार पाँच दिन तक सप्ताह भर आराम से चल जाती है। और अब इसके ऊपर मैं थोड़े से मसाले डाल दूँगी। और आपकी इच्छा है अगर आप प्याज टमाटर प्याज वगैरह खा खाते हैं तो प्याज भी डाल दीजिए, टमाटर डालना चाहे तो वो भी डाल दीजिए, धनिया वनिया जो भी आपको इच्छा हो वो आप डाल सकते हैं। मैंने इसके अंदर बिल्कुल बारीक कटी हुई प्याज डाली है और अब मैं एक टिक्की ऊपर से और रख देती हूँ। थोड़ी सी और दही डाल दूँगी और थोड़ी सी और इमली की चटनी और हरी चटनी डाल के इसको तैयार करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और अपने फ्रेंड सर्कल में अगर आपको अच्छा लगता हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। आपके कमेंट से हमें और आगे बढ़ने का मौका मिलता है। अच्छा हो तो अच्छा बताएँ, गंदा हो तो गंदा बताएँ।
Thanks for watching this video.